शोक संतप्त सभी देशवास्यों और उपस्तित महनुभाव अकल जी हमारे बीच नहीं है जीवन कितना लंबा हो यह हमारे हाथ में नहीं है लेकिन जीवन कैसा हो यह हमारे हाथ में है और अटल जी ने यह जी करके दिखाया कि जीवन कैसा हो क्यों हो किसके लिए हो कैसे हो और जीवन सच्चे अर्थ में वो ही जी सकता है जो पल को जीना जानता है और पल पल को जिसने जी करके जिन्दगी को समारा सजाया और जन सामान्य के लिए खपा दिया किशोर अवस्था से लेकर के जीवन के अंत तक सरीर ने जब तक साफ दिया वे जीए देश के लिए देश वासियों के लिए उसलों के लिए सामान्य मानवी के अर्मानों के लिए और उस काल में राजनिती की जीवन में जब राजनिती की मुख्यधारा के निकट परती कोई अन्य विचार या विबस्ता दूर दूर तक नजर नहीं आती थी इतना ही नहीं देश का एक लंबा कालखन सार्वजिनिक जीवन में खास करके राजनितीक जीवन में छुवा छुद का कालखंड रहा अपमानित होने के पल पल प्रयास होते थे जेलना पड़ता था उपेशा उफास अपमान इन सारी मुसिबतों से बीच से एक विचार के प्रती प्रतिवध्यता के कारण सुन्य में से सुरुष्वी का निर्बाण कैसा होता है उसे करने वालों में एक महापुरुष अटली विहरी बाजबाई अग्रिम पंक्ती में उनका नाम है इतना लंबा कालखंड विपक्ष में रहना और विचार की धार को कहीं खोट नहीं आने देना लोक्तंत्र के मुल्भुचिंतन को पूर्ण तया समर्पित रहते हुए संसदिय लोक्तंत्र की हर परंपरा का गवरवगान करते हुए जन सामानने के लिए आवाज बन करके जीना और जब अवसर आया तो जीवन को उन सपनों को पूरा करने के लिए लगा दे रहा वे नाम से ही अटल थे सा नहीं उनके वहवार में भी रग रग में वह अटल भाव नजर आता है 1998 ग्यारा मै प्रोख्रन वितिय सारी दुनिया के लिए भारत का अणू परिक्षान चौकाने वाला था और हिंदुस्तान में भी दस्षकों से तैयारी हो चुकी थी लेकिन हो नहीं पा रहा था ये अटल थे जिसके अटल निर्णे ने कर दिया लेकिन ग्यारा मै एक प्रकार से वो हमारे देश के वैज्ञानिकों की सिद्धी थी और अटल जी ने भी उसे वैज्ञानिकों को समर्पित किया था लेकिन ग्यारा मै को अनू परिक्षन के बाद सारे बिश्वने प्रतिबन लगा दिये सेंक्षन लग दे बहुत बड़ी दुनिया हिंदुस्तान के खिलाप हो गई उस समय के धिंदुस्तान के हालात में किसी का भी रुख जाना ठैर जाना जुख जाना स्वाभावी था लेकिन ये अतल थे ग्यारा मै को पराक्रम अगर बैज्ञानी को अगता तो तेरा मै को दुबारा उन्होंने अनुपरिक्षन करकर के विश्व को चुनोती दी थी कि भारत अटल है भारत जुकने वाला नहीं है और यही सामर्थ होता है जो विश्व के अंदर भारत के अपने एक पहचान प्रस्थाफित करता है आज उत्राखंड हो छतिस गड़ हो जारखंड हो उन तीनों राज्जों ने राज्ज पुनरचना कैसे होती है राज्जों के बीच में विभाजन कैसे होता है किसी भी प्रकार की कटूता के बीना विवस्थाओं के अंदर अपरा तफरी के बीना एक उत्तम तरीके से लाजिनितिक मर्यादाओं के बीच सब को साथ लेकर के निर्णे करने की प्रक्रिया और आज देश नतीजे देख रहा है कि तीनों राज्ज अपने बल्बूते पर राष्ट की विकास यात्रा को आगे बढ़ाने में बहुत बड़ी भूमिक आदा कर रहे हैं बाजपाई जी के दीग दर्ष्टा नितृत्व और कर्तृत्व का ही प्रणाम था कि हमें हमारे सामने इन तीन राज्जों को हम पनप्ते देख रहे हैं बिना कोई संगर्ष के बिना कोई कटुता के ये चीजे चल रही है छुवा छुत के सिकान अटल जी की सरकार बनी तेरा दिन चली कोई सांथाने को तयार नहीं था कोई भी राजनीती से डिग जाता है हिल जाता रास्था छोड़ देता लेकिन उन्हें अपने आप पर फरोसा था देश के जन सामाने पर भरोसा था देश की आशा आकांख्षाओं की अपेच्षाओं की जो लवस थी जिस पर रुके पूरी ताकत से पकड़ थी बे अटके नहीं रुके नहीं और जो कोई साथ नहीं चलने को तयार था देश की राजनीति में एक बहुत बड़ा बड़ाव आया और भारत जैसे लोगसंत्र में रिजिनल एस्पिरेशन्स को ओनर करते हुए है सब को साथ लेकर के चलने की प्रक्रिया को प्रारब हुआ और आज देश उन दो दिशा में लोगसंत्र को मजबूत बना रहा है जहां कुछ दल एक जगा पर इखटे हुए हैं कुछ दल दूसरी जगा पर इखटे हुए हैं लेकिन इसको सफलता पुरुवक पार करने का काम बाजपाई जी के दिर्ग द्रश्टी के कार्णों को आथा अंतर राष्टे मंच पर हिंदुस्तान कश्मीर को लेकर के जवाब देता रहता था हर बार कश्मीर को लेकर के भारत को घेर लिया जाता था ये बाजपाई जी की दिर्गे दर्ष्टी थी विदेश मंत्री के रूप में काफी अनुभव था विदेश के विश्ववप और पार्लामेंट में उनके अपनी विद्वत्ता पूर्ण बाते देश ने सुनी थी जब उनकों दाईत्म मिला उन्होंने बड़ी कुसलता पुर बिश्व के पूरे नेरेटिव को बदल दिया कश्मीर चर्चा कि ते हट गया आतंगवाद चर्चा के केंद्र में आ गया और बिश्व को कौन आतंगवाद के साथ है कौन आतंगवाद के सामने है इस प्रकारते दुनिया को दो हिस्सों में सफलता पुर्वक के बांट करक सारी विश्व को आतंगबाद के मुद्दे पर भारत के साथ लाने के लिए वो सबलता प्रोग आगे पड़े अनगिनत गुड गवर्नस की बात हो, नेतृत्व की बात हो, दल को आगे भढ़ाने की बात हो अनगिनत काम वाजपाईजी ने किये आज वाजपाईजी हमारे बीच में नहीं है मेरे जैसे करोरो कार करता है जिनको उनके साथ रहे करके चलने का मौका मिला है कार करने का मौका मिला है उनके लिए खालीपन बहुत बड़ा है लिकिन उनका पुन्यस मनन करते हुए पल पल जिस प्रकार से वो जीए है उसे जी करके हम उने आने वाले अपने कारकाल के दर्ब्यान हमें इस्वर ने जितनी भी जिन्दगी दी है उस जिन्दगी को उन सपनों को पूरा करने के लिए आहूत करने के लिए प्रेना मिलती रहे और हम उसको करें यही सबसे बड़ी सरफ धांजली होगी कोई कलपना कर सकता है आज ही दुसान में और जिस प्रकार की दुनिया है दस सांसक जो महापुरुष राजलीति मंच पर कहीं नजर नहीं आए राजलीति मंच की चर्चा में कहीं न हो पूरी तरह अलीति दस साल सारवजिरी जीवन में बहुत बड़े होते हैं दस साल तक एक गुमनाम अवस्ता की जिन्दिकी बाद उस व्यक्ति की बिदाय को जिस प्रकार से देश ने सरद्धा दी जो सम्मान दिया शायद ही कोई ऐसी घटना की कलपना भी कर सकता है कि दस साल के इतने बड़े अंतराल के बाद भी लोगों के दिलों पे इसी प्रकार से चाहे रहना ये अपने आप में उनकी जिन्दिगी का जीता जाकता सबूत है मैं सरद्धे अटल जी को सरद्धा जी देले के लिए सब्दों के सहारे जादा कुछ कहनी पाहूंगा लेकिन कल एशियन गेम्स में जब हिंदुस्तान का एक बेटा 24 पिस साल का बेटा बजरक पुनिया गोल मेडल जीतता है भारत को पहला गोल मेडल मिलता है और मैं मानता हूं साइज बजरक पुनिया ने कभी अटल जी को देखा नहीं होगा कभी मिलना का तो सवाल नहीं उठता है और जब अटल जी सक्रिये थे तब बजरक की उमर 10-12 साल रही होगी वो गोल मेडल जीतने के बाद कहता है मैंने आज कहीं पढ़ा कि मेरा इगोल मेडल मैं अटल जी को समर्पित करता हूं मैं समर्ता हूं इस से बड़ी जिंदगी की उचाई और सफलता कोई हो नहीं सकती है जो आने वाली पीडियों को भी प्रिना दे रही है ऐसे इस महापुरुस को सद्धा पुरवक नमन करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूं करते हुए